सनी देवल 65 वर्ष के हो चुके हैं, हिंदी सिनेमा के दिगज अभिनेता धर्मिंद के बेटे हैं, सनी देवल ने 1982 फिल्म बेताब से वॉली बुड में कदम रखा था, अभिनेता ने 80 और 90 के दर्शक में कई बहतरीन फिल्मों में काम किया था, और इनकी ये फिल्में काफी ह फिल्म मानी जाती है, बात करें सनी देवल के उम्र की तो उनके साथ साथ उनके फिल्मों के डायलोग भी दिनो दिन जवान होते जा रहे हैं, इनके फिल्मों के डायलोग आज भी सिनेमा प्रेमियों के बीच में बहुत लोग प्रिये हैं, सिनेमा प्रेमियों के बीच अभ लोगों को याधी होगा गदर एक प्रेम कथा का ये बहुत ही लोगती ये डायलोग था जो कि आज भी लोगों के जुबान पर चड़ा हुआ है बली हमेशा बकरे की दी जाती है शेर की नहीं ये डायलोग इनकी फिल्म सिंग साब्दी ग्रेट से है नो इफ नो बट सिर्व जट जो बोले सो निहाल फिल्म से इनका ये डायलोग बहुत ही फेमस हुआ था जब ये 2.5 किलो का हाथ किसी पर पड़ता है तो आदमी उठता नहीं उठ जाता है ये डायलोग दामनी फिल्म का है जो कि इतना फेमस हुआ था कि लोग इसे आज भी य आज के बाद तेरी हर सास के पीछे मैं मौत बनकर खड़ा रहूंगा ये डायलोग जीत फिलम का है मैं तेरा वो हश करूंगा कि तुझे अपने पैदा होने पर अफसोस होगा ये डायलोग घायल फिलम से लिया गया है जो कि इसे लोग आज भी दोहराते रहते हैं अपने कि इसे लोग आज भी सुनना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं और ये डायलोग दामनी फिलम से है ये मजदूर का हाथ है लोहा पिगला कर उसका आकार बदल देता है ये डायलोग घातक फिलम से लिया गया है सातों को साथ मारूंगा एक साथ मारूंगा घर में घुसकर मार है तो दोस्तों अगर आप लोगों को हमारी ये जानकारी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और अगर आपका कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताईए हे न बॉक्मारी ख़न को सुझाव है